हाई गाइज मैंने में इस अतुल और आज मैं यह रिव्यू करने जा रहा हूं और इक का गिलॉय लेमनेड यह प्रीमियम है वेट तुल सी तो यह इम्यूनिटी सिस्टम आपका बूस्ट करने के लिए अगर अगर अभी भी बिमार हुए है और या कोवीड से रिकवर हो रहे है इसे बॉड़ी का वाटर लेवल भी कम होता है गिलॉय से पर इससे आपका इम्यूनिटी सिस्टम बढ़ जाता है इसका डेस एडवंटेज यह है कि लो ब्लड शुगर होके कभी-कभी डाइबेटिस वालों को तकलिफ होता है शायद वह चक्करा के गिर भी सकते है चेंज कर जाता है क्योंकि इसे ब्लड शुगर लेवल कम होता है तो यह उसले अवाइड तो इससे कॉंस्टिपेशन भी होता है तो इसको कमी मात्रा मिलेना चाहिए वैसे इसमें कमी है दिखा मैंने किलॉय 25 परसंट डेली तो इतना ही एनफ है तुलसी 30 परसंट इसमें इ वाइड ब्लड वाइड जो ब्लड सेल्स रहते हैं जो हमें सिस्टम अच्छा करते हैं वह इसे बढ़ जाते हैं तो अगर आप अभी भी बीमारी से बाहरा है तो यह यूज करो पर एक ही डिसएडवांटेज होता है कि यह खटा है तो अगर इसको पी होगे तो शायद आप को खटा खाने के बाद थोड़ा बॉड़ी दुखने लगता पकड़ने लगता तो उस तरीके बीमारिया हो सकती है तो यह है पूरा इसका स्रुक्चर और यह कभी भी सकते हैं 250 ml गिलोई 100 पसंट नैश्र तो यह 250 ml का है तो मैं इसको अभी ट्राइब करूंगा और डेली व रिव्यू कर रहा हूं कुछ भी अगर आपको डाउट रहेगा तो नीचे कमेंट सेक्षन में लिख दो मैं आपके डाउट क्लियर कर दूंगा इसका टेस्ट नॉर्मल एलेमेनेट जैसे ही है तो यह तो बोड़ी के लिए अच्छा है पर फिर भी जो भी डाइबेटेस है वो लोग ना ले और जिनको कॉंस्टिपेशन का प्रॉब्लेम वह भी ना ले बाकि सब्सक्राइब कर सकते जिनको अभी अभी बहुत वीकनेस फील हो रहा है वो लोग इसको जरूर पी सकते इसे अपका वाइड ब्लड ब्लैटलेस बढ़ जाएगा वाइड ब्लड ब्लड सेल्स वो जो ब्लैटलेस रहते हैं वो इससे बढ़ जाते हैं तो यह उसमें बहुत बहुत यूसफूल होता है तो थैंक यू बस इतना ही